Hello everyone, welcome to nursing classes. तो आज हम देखने वाले हैं कि देखिए यहाँ पर PBBSC nursing में जो जो क्वेश्चन आए थे तो वो देखिए msc nursing में भी आ सकते हैं। तो आज हम यहाँ पर देखेंगे कि एमएससी यहाँ पर किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं msc nursing के लिए या फिर पीबीएससी के लिए, ये जो हमारा एग्ज़ाम हुआ था। तो फर्स्ट हम देखते हैं what is the main side effect of ECT। तो जो ईसीटी का जो मुख्य हम बोल सकते हैं कि ईसीटी का मुख्य साइड इफ़ेक्ट क्या है। तो फर्स्टली तो हम ये देखेंगे कि जो इसमें यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे कि यहाँ पर लिखा है रेडियोग्रेट एमरेशिया, और इसके साथ साथ हमें दिया है फ्रैक्चर दिया है, हाइपोटेंशन दिया है और सीजर दिया है। तो इसमें से ये बताना है ईसीटी का जो मेन साइड इफ़ेक्ट है वो क्या है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं ईसीटी का फुल फॉर्म क्या होगा। ईसीटी का फुल फॉर्म यहाँ पर इलेक्ट्रो कन्वर्जन थेरेपी है और इसका जो साइड इफ़ेक्ट हमें देखने को मिलता है वो है क्या, ए मतलब रेडियोग्रेट एमनेशिया। तो इसका जो साइड इफ़ेक्ट हमें देखने को मिलता है रेडियोग्रेट एमनेशिया, इसका जो साइड इफ़ेक्ट हमें देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि ये जो D M P A is available is government supply by name of. अब डी एम पी ए जो डी एम पी ए है वो क्या है? डी एम पी ए फर्स्ट ही तो हमें पता होना चाहिए कि डी एम पी ए क्या चीज़ है। तो डी एम पी ए एक कॉन्ट्रासेप्टिव है। कॉन्ट्रासेप्टिव बोल सकते हैं कि कॉन्ट्रासेप्टिव के अंदर आता है। तो ये सरकारी आपूर्ति के नाम में उपलब्ध है, वो किस नाम पे है? जैसे कि हम देखते हैं जो डी, आ, क्या लिखा है यहाँ पर, डी एम पी ए जो है वो मेडिकल हम बोल सकते हैं कि ये हमें किस नाम से देखने को मिलता है। तो ये हमें देखने को मिलता है, ये कॉन्ट्रासेप्टिव इंजेक्शन है, ये मोस्टली हमें अंतरा में देखने को मिलता है। तो इसका आंसर क्या होगा, ये अंतरा, जो अंतरा हमें देखने को मिलती है D M P A government supply में देखने को मिलता है। नेक्स्ट देखते हैं which statement is true regarding society. Society के रिगार्डिंग, समाज के रिगार्डिंग कौन सा जो भी यहाँ पर कथन है वो सत्य नहीं है। तो यहाँ पर हमें देखना है society is independence, society is permanent, conflict are not found in society, all all individual does not perform similar function. मतलब समाज में अन्योन्याश्रित है, समाज स्थायी संस्था है, समाज में संघर्ष नहीं पाए जाते हैं, सभी व्यक्ति समान कार्य नहीं करते हैं। तो देखिए समाज में संघर्ष नहीं पाए जाते हैं ये कथन सत्य नहीं है, क्योंकि समाज में संघर्ष पाए जाते हैं। तो समाज में संघर्ष नहीं पाए जाते हैं ये क्या है, ये इसका जो आंसर है वो क्या है, ये रॉन्ग है। तो मतलब राइट आंसर होगा समाज में संघर्ष नहीं पाए जाते, conflict are not found in society, क्योंकि यहाँ पर पूछा है जो कथन सत्य नहीं है।
और यहाँ नेक्स्ट हम फोर्थ नंबर का देखते हैं, which of the following is not a characteristic of association. निम्नलिखित में से कौन सी एसोसिएशन की विशेषता नहीं है? तो इसमें देखना है कौन सी एसोसिएशन की विशेषता नहीं है, जो एसोसिएशन है उसका कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। Group of individual, group of individual भी एसोसिएशन की कैरेक्टरिस्टिक के अंदर आता है। डिफाइन एम, ये भी एसोसिएशन कैरेक्टरिस्टिक के अंदर आता है। बेस्ड ऑन रूल्स, ये भी एसोसिएशन के अंतर्गत आता है। इन्फॉर्म रिलेशन, तो इन्फॉर्म रिलेशन जो है वो एसोसिएशन कैरेक्टरिस्टिक के अंदर नहीं आता है। तो राइट आंसर होगा inform, informal, sorry informal relation. तो informal relation characteristic of association के अंदर नहीं आता है। तो फोर्थ आंसर देखिए यहाँ पर सभी के करेक्ट आंसर भी नीचे लिखे हुए हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं which of the following is not an institution. निम्नलिखित में से कौन सा कौन सी एक संस्था नहीं है, इनमें से संस्था नहीं है, कौन सी संस्था नहीं है? मैरिज है इंस्टीट्यूशन इसका, फैमिली ये भी इंस्टीट्यूशन है, स्टेट ये भी इंस्टीट्यूशन है, बट इंडिविजुअल कोई इंस्टीट्यूशन के अंदर नहीं आता है। नेक्स्ट देखते हैं which of the following is not a characteristic of social group. निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक समूह की विशेषता नहीं है? इसमें से सोशल ग्रुप की जो विशेषता नहीं है, तो सोशल ग्रुप की जो विशेषता नहीं है, जैसे कि हम यूनिटी स्टेट, ये तो सोशल ग्रुप के अंदर आता है। कॉमन इंटरेस्ट, ये भी सोशल ग्रुप के अंदर आता है। सेम फॉर्म ऑफ कंट्रोल, ये भी सोशल ग्रुप के अंदर आता है। नो इंडिविजुअल रूल्स, कोई व्यक्तिगत भूमिका नहीं, ये सोशल ग्रुप कैरेक्टरिस्टिक में नहीं आता, क्योंकि देखिए इंडिविजुअल में रूल्स तो होने ही चाहिए। तो यहाँ पर लिखा है नो इंडिविजुअल रूल, तो राइट आंसर होगा नो इंडिविजुअल रूल। तो ये कैरेक्टरिस्टिक सोशल ग्रुप का नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं which of the following is disadvantage of exogamy marriage. निम्नलिखित में से कौन सा बहु विवाह विवाह का नुकसान है? एक्सोगैमी मैरिज का डिसएडवांटेज क्या है? हेल्दी, यहाँ पर लिखा है healthy offspring, intergroup relation, prevention of biological defect, poor adjustment. तो एक्सोगैमी मैरिज का मतलब होता है एक से ज़्यादा जो मैरिज होती है उस विवाह के डिसएडवांटेज क्या है? स्वस्थ संतान, आ, अंतर समूह संबंध मतलब इंटर ग्रुप समूह, ये भी नहीं है। जैविक दोषों की रोकथाम मतलब prevention of biological, biological effect, इससे ये भी नहीं है। पुअर एडजस्टमेंट, कमजोर समायोजन, मतलब अगर आप एक्सोगैमी मैरिज कर रहे हैं तो इसमें यहाँ पर पुअर एडजस्टमेंट देखने को मिल सकता है। तो इसका आंसर होगा पुअर एडजस्टमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, refuse to show affection of child is which form of child abuse. बच्चे को स्नेह दिखाने से इनकार करना किस प्रकार का बाल शोषण आता है? मतलब उसे हम अफेक्शन नहीं दे रहे हैं, उसे रिफ्यूज़ मतलब रिफ्यूज़ कर रहे हैं, मतलब उसे आ, स्नेह नहीं दे रहे हैं तो ये चाइल्ड अब्यूज़ में आता है। किस चाइल्ड अब्यूज़ में आता है? फिजिकल, सेक्सुअल, इमोशनल या फिर नेगलेक्ट। तो राइट आंसर होगा इमोशनल, क्योंकि जो स्नेह होता है वो इमोशंस के अंदर आता है। तो ये कौन सा चाइल्ड अब्यूज़ है? इमोशनल, इमोशनल चाइल्ड अब्यूज़ के अंदर आता है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में देखते हैं most usual causative organism of pharyngitis. तो जो फेरेंजाइटिस का जो कॉज है वो क्या है? Pneumococci, beta haemolytic streptococci, E coli या फिर कोलेस्ट्रिडम। राइट आंसर होगा बीटा हेमोलाइटिक स्ट्रेप्टोकोकाई। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो जो फेरेंजाइटिस का जो पॉजिटिव एजेंट होगा वो है बीटा हीमोलाइटिक स्ट्रेप्टोकोकाई। नेक्स्ट हम देखते हैं normal blood urea level is, जो यूरिया का नॉर्मल लेवल क्या होगा? Six to twenty M L M G per D L, zero to ten M G, forty to sixty M G, up to hundred. Right answer is six to twenty M G per D L जो ब्लड में यूरिया का लेवल होता है। नेक्स्ट देखते हैं litho, lithotripsy is advice to treat. Lithotripsy किस इलाज की सलाह, मतलब से इलाज की सलाह दी जाती है? Nephritis, renal stone, prostate cancer या फिर एक्यूट रीनल फेलियर। तो लिथोट्रिप्सी यहाँ पर पूछा है, तो लिथोट्रिप्सी किसका ट्रीटमेंट है? रीनल स्टोन का। लिथोट्रिप्सी जो इलाज है, जो एडवाइस दी जाती है वो मोस्टली रीनल स्टोन के लिए दी जाती है। तो right answer is renal stone. Next question देखते हैं, which of the following is most common cause of immediate PPH. कौन सा तत्कालीन पीपीएच का सबसे सामान्य कारण है? तो ये अभी पूछा गया था। तो पीपीएच का जो मेन कारण है वो क्या है? तो एटो atonic uterus, puerperal sepsis, prolapse cord, PROM. तो ये देखिए, ये वाला क्वेश्चन दो साल पहले पूछा था एमएससी में। तो atonic uterus, right answer is atonic uterus जो है पीपीएच का मेन कॉज है, एटोनिक यूट्रस। नेक्स्ट देखते हैं निम्नलिखित में से following are the risk factor of urinary incontinence except. मूत्र जो यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस है, मतलब जो इसके रिस्क फैक्टर है, एक को छोड़कर, एक को छोड़कर यहाँ पर मतलब हमें कोई एक ऐसा बताना, एक को छोड़कर बताएं। तो pregnancy, pelvic muscles weakness, Parkinson disease या फिर हाइपरटेंशन। तो सारे प्रेगनेंसी भी यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस का रिस्क फैक्टर है, पेल्विक मसल्स वीकनेस भी है, पार्किंसन डिसीज भी है, लेकिन हाइपरटेंशन नहीं है।
Question number fourteen, the outer most layer of meninges. तो मैनिंजिस की जो आउटर मोस्ट लेयर है वो कौन सी है? देखिए पायामीटर, ड्यूरामीटर। तो ड्यूरामीटर कौन सी है? सबसे अपर वाली यहाँ पर हमें देखने को मिलती है मैनिंजिस की आउटर मोस्ट लेयर है मैनिंजिस की, क्या यहाँ पर देखने को मिलती है ड्यूरामीटर। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि जो पायामीटर है, एरेक्नॉइड मीटर है, वो कौन सी हमारी देखने को मिलती हैं। तो हम देखते हैं यहाँ पर मैनिंजिस की लेयर देखते हैं। तो मैनिंजिस की लेयर में हम यहाँ पर देखते हैं कि ये जो हम देखते हैं, चलिए जो पायामीटर है, तो मैनिंजिस की लेयर में जो पायामीटर होती है वो सबसे इनर लेयर होती है पायामीटर। और इसके बाद हम देखते हैं जो इसके बाद जो आती है एरेक्नॉइड। एरेक्नॉइड हमारी सेकंड लेयर होती है, मतलब मिडिल लेयर हम इसे बोलते हैं। और जो ड्यूरामीटर होती है वो आउटर मोस्ट लेयर होती है। तो इस तरह से हमने देखा कि pia mater inner most layer, arachnoid middle layer और ड्यूरा जो ड्यूरा मैटर होता है वो होती है हमारी आउटर मोस्ट लेयर। और यहाँ पर लिखा है कोरॉइड। तो कोरॉइड क्या है? कोरॉइड एक स्पेस है, मतलब इसमें जो फिल होता है, भरा होता है, जो लिक्विड फॉर्म में भरा होता है कोरॉइड स्पेस, जो कि हमें देखने को मिलता है सब एरेक्नॉइड जो स्पेस में देखने को मिलता है। तो कोरॉइड एक अलग चीज़ है। तो यहाँ पर हम देखते हैं राइट आंसर होगा इसका dura mater. Normal value of C S F is adult in, तो नॉर्मल वैल्यू क्या होगी सी एस एफ की? तो सी एस एफ की नॉर्मल वैल्यू हम देखते हैं एटी से one fifty M L. Eighty से one fifty M L C S F की नॉर्मल वैल्यू होती है एक एडल्ट में, cerebrospinal fluid. Thoracic nerve are, तो थोरेसिक नर्व्स जो होती हैं तो यहाँ पर देखते हैं कौन सी है, कितने जोड़े होते हैं इसमें, आठ पेयर, ट्वेल्व पेयर, फाइव पेयर या फिर ट्वेल्व, टेन पेयर। तो थोरेसिक जो हम नर्व देखने को मिलते हैं ये हमें ट्वेल्व पेयर में देखने को मिलती हैं। Thoracic nerves are twelve pairs में देखने को मिलता है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर एब्रीविएशन एच एस मीन। अब यहाँ पर एच एस का मीन मीनिंग क्या है? देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछ लिया यहाँ पर। एच एस का मीनिंग क्या होता है? Once a day, orally, at bed time या फिर वॉट नीडेड। तो राइट आंसर होगा एट बेड टाइम, जो डॉक्टर्स रहते हैं लिख देते हैं एच एस। तो एच एस जो मेडिसिन में देते हैं हम जैसे कि, तो at bed time H S का मतलब होगा कि जो टैबलेट आपको बेड टाइम लेनी है तो कई टैबलेट्स के सामने लिख दिया जाता है, तो at bed time H S का मीनिंग होगा। All are motor nerve except, सारी मोटर नर्व है बजाय एक को छोड़कर, ऑक्यूलोमोटर, ऑप्टिक या फिर ट्रॉक्लियर नर्व या फिर हाइपोग्लोसल नर्व। तो इसमें से मोटर नर्व कौन सी नहीं है? तो देखिए ऑक्यूलोमोटर भी मोटर नर्व के अंदर आती है, ट्रॉक्लियर नर्व भी मोटर नर्व के अंदर आती है, हाइपोग्लोसल भी मोटर नर्व के अंदर आती है, only optic nerve motor nerve के अंदर नहीं आती है। तो राइट आंसर होगा optic nerve.
नेक्स्ट देखते हैं priority for an unconscious patient is, बेहोश मरीज के लिए प्राथमिकता सबसे पहले क्या होगी? क्या हम उसे न्यूट्रिशन देंगे? बिल्कुल नहीं। Airway clearance, personal hygiene, bed sore prevention. देखिए पर्सनल हाइजीन तो बात की बात है, बेड सोर, बेड सोर प्रिवेंशन भी सबसे पहले एक अनकॉन्शियस पेशेंट के लिए एयरवे क्लियरेंस होना चाहिए, उसको सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो राइट आंसर होगा B. Which medicine is decrease secretion and prevent laryngospasm? कौन सी दवा स्राव को कम करती है और लैरिंगोस्पाज्म को रोकती है? तो देखते हैं हम यहाँ पर कि सीक्रेशन को क्या करती है, यहाँ पर कम करती है और लैरिंगोस्पाज्म को रोकती है। तो राइट आंसर इसका होगा एट्रोपिन। तो एट्रोपिन क्या करती है, सीक्रेशन को रोकती है और लैरिंगोस्पाज्म को भी क्या करती है, रोकती है, स्राव को भी कम करती है। तो एट्रो, एट्रोपिन होगा इसका right answer. Breast feeding is contraindication except, breast feeding contraindication है, स्तनपान वर्जित है, मतलब स्तन जो भी है कॉन्ट्राइंडिकेशन है एक को छोड़कर। A mother is chemotherapeutic drug, if mother H I V positive, if phenylketonuria is infant या फिर इन डायरिया इन इन्फेंट। तो किस समय ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करवानी चाहिए? तो अगर बच्चे को डायरिया हुआ है तो माँ का दूध उसे बिल्कुल भी नहीं पिलाना है। तो राइट आंसर होगा in diarrhoea, if diarrhoea is infant. At which age child may response to verbal request? किस उम्र में बच्चा शाब्दिक अनुरोध की प्रतिक्रिया दे सकता है? छः से नौ मंथ, नौ से बारह मंथ, मतलब वो रिस्पॉन्स दे सकता है आपके वर्बल, आप कुछ बोल रहे हैं तो। तो नौ से ट्वेल्व मंथ है, मतलब नौ से मतलब कम से कम एक साल तक का बच्चा जो नौ से, तो नाइन मंथ से ट्वेल्व मंथ का बेबी यहाँ पर आपको वर्बल रिक्वेस्ट का रिस्पॉन्स दे सकता है, nine to twelve month. Following are fertility indicator except, तो फर्टिलिटी इंडिकेटर है इसमें से किसी बजाय एक को छोड़ के, birth rate, gross reproduction rate, pregnancy rate, maternal mortality rate. तो देखो मातृ मृत्यु दर फर्टिलिटी को इंडिकेट नहीं करता है, तो राइट आंसर होगा मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट, क्योंकि तो मॉर्टेलिटी रेट बता रहा है ना, बर्थ रेट से हम फर्टिलाइजेशन को इंडिकेट कर सकते हैं, ग्रॉस रिप्रोडक्शन रेट से, प्रेगनेंसी रेट से, but maternity mortality rate fertilization indicator नहीं है। Antibodies made up by, antibodies निर्मित होती है किससे? एल्बुमिन से, ग्लोबुलिन से, क्लॉटिंग फैक्टर से या फिर हार्मोन से। तो जो हमारे बॉडी में एंटीबॉडीज़ होती है वो ग्लोबुलिन से बनती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, antibodies made up by globulin.
Which substance is release by platelets during clotting? तो कौन सा सब्सटेंस, अ, यहाँ पर देखने को मिलता है? Fibrinogen, creatinine, serotonin and thromboplastin. ये तो हमें पता है। तो थ्रोम्बोप्लास्टिन रिलीज होता है प्लेटलेट से ड्यूरिंग क्लॉटिंग, इसी के कारण क्लॉटिंग देखने को मिलता है। थ्रोम्बोप्लास्टिन के कारण ही क्लॉटिंग हमें देखने को मिलता है। ये भी सारे थ्रो-, क्लॉटिंग फैक्टर्स हैं, बट रिलीज की बात कर रहे हैं, कौन सा सब्सटेंस रिलीज होता है ड्यूरिंग क्लॉटिंग, तो thromboplastin. Hepatic artery in the branch of, जो हेपेटिक आर्टरी है वो ब्रांच है, किसकी ब्रांच है? हेपेटिक धमनी किसकी शाखा है? गैस्ट्रिक आर्टरी की, स्प्लेनिक आर्टरी का, कॉलियक आर्टरी या फिर फेरेनिक आर्टरी। तो राइट आंसर होगा कॉलिक आर्टरी। जो हेपेटिक आर्टरी है वो कहाँ की है? कॉलिक आर्टरी की है। जो ब्रांच है वो हमें कॉलिक आर्टरी में देखने को मिलती है। Grave disease is association with, जो ग्रेव डिसीज है रोग संबंधित है किससे है? एंटीडायरेटिक हार्मोन से, ग्रोथ हार्मोन से, T three T four hormone से या फिर ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हार्मोन से। तो राइट आंसर होगा T three and T four hormone से ग्रेव जो डिसीज है यहाँ पर संबंधित है। Vitamin B twelve is essential for synthesis, तो विटामिन बी ट्वेल्व संश्लेषण के लिए आवश्यक है। किसके संश्लेषण के लिए आवश्यक है? किसके सिंथेसिस के लिए आवश्यक है? तो डीएनए। विटामिन बी ट्वेल्व डीएनए के सिंथेसिस के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। Setting priority is components of which step of nursing process, प्राथमिकताओं को तय करना Nursing प्रक्रिया के किस चरण का घटक है? तो जो हम बोल सकते हैं कि step of nursing process priority, setting priority के अंदर आप देखते हैं असेसमेंट, डायग्नोसिस, प्लानिंग या फिर implementation. Right answer is planning. The most appropriate side of measure the temperature of heart disease patient who has eaten hot soup 45 minute ago. 45 minute पहले गर्म सूप पीने वाले हृदय रोगी के तापमान को मापने के लिए सबसे उपयुक्त स्थान है, है ना। जिसने गर्म सूप पिया है हृदय रोगी का तापमान को मापने के लिए सबसे अच्छी जगह कौन सी होगी? एक्सिला, ओरल, पैप्लिटियल या फिर रेक्टल। तो इसका आंसर होगा oral. Spoon shaped nails are characteristic, अगर आपके स्पून शेप्ड नेल्स हो रहे हैं तो वो किसको इंडिकेट कर रहा है? एनीमिया को। अब देखते हैं यहाँ पर which score will be given according to Glasgow coma scale if patient use inappropriate word while measuring verbal response. यदि मरीज मौखिक प्रक्रिया को मापते समय असंगत शब्दों का प्रयोग करता है तो ग्लासगो कोमा स्केल के अनुसार क्या स्कोर दिया जाएगा? देखिए ग्लासगो कोमा स्केल भी अलग-अलग हमें देखने को मिलते हैं। तो अगर वो कोई ब-, गलत वर्ड्स का यूज़ कर रहा है तो इसे हम 3 स्कोर देंगे।
Which of the following is not a primary risk factor of pressure ulcer? निम्नलिखित में से कौन सा प्रेशर अल्सर के लिए प्राथमिक जोखिम कारण नहीं है? कौन नहीं है प्रेशर अल्सर के लिए? तो low protein diet, fever, insomnia या फिर लेंदी सर्जिकल प्रोसीजर। तो इसमें से फीवर, फीवर प्रेशर अल्सर के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। सर्जिकल प्रोसीजर हो सकता है, इंसोमिया हो सकता है, लो प्रोटीन डाइट हो सकता है, बट प्रेशर अल्सर का रिस्क फैक्टर फीवर नहीं हो सकता। Which of the following is hypotonic solution? निम्नलिखित में से कौन सा हाइपोटोनिक सॉल्यूशन है? ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा है। तो ten percent dextrose is water, ten percent dextrose is water क्या है? हाइपोटोनिक सॉल्यूशन के अंदर आता है। Tidal volume is adult lungs in, वयस्क के फेफड़े का टाइडल आयतन होता है, क्या होता है लंग्स का? पाँच सौ एम एल होता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार पूछा है। तो जो वयस्क है टाइडल वॉल्यूम है वो कितना होगा? पाँच सौ एम एल होगा। Naegele rules is use for estimate, Naegele के नियम का उपयोग अनुमान लगाने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर देखते हैं किसके, estimate delivery date, gestation period, size of pelvic, length of umbilical cord. तो जो एस्टिमेटेड डिलीवरी डेट है, एस्टिमेटेड जो डिलीवरी डेट है, जो नियम है वो किसका है? नेगले रूल्स के अंतर्गत आता है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये estimate delivery date. Quickening में notice first by mother at, quickening है वो आ, कब महसूस होता है? तो ये क्विकनिंग हमें देखने को मिलता है चौदह से सोलह वीक ऑफ गेस्टेशन में। देखिए ये वाला क्वेश्चन कई बार पूछा है। तो क्विकनिंग जो देखने को मिलता है वो माँ में जो चौदह से सोलह वीक के अंदर देखने को मिलता है, ये याद रखना है, चौदह से सोलह सप्ताह। मतलब यहाँ हम सप्ताह की बात करते हैं तो मंथ कितना होगा, मंथ की बात कर लेते हैं तो थ्री से फोर मंथ में क्विकनिंग देखने को मिलता है। The second stage of labour beginning when, प्रसव का दूसरा चरण शुरू होता है। Contraction are regular, membrane have rupture, cervix is dilated, mother expel clear vagina. Second में स्टेज में क्या होता है? सेकंड स्टेज में सर्विक्स क्या होता है? प्रॉपर डायलेट हो जाता है। तो ये होगा third answer, the cervix is dilated completely, right answer is third. Next देखते हैं premature separation of the placenta from uterine wall after the twenty week of gestation is known as. गर्भधारण के बीसवें सप्ताह के बाद प्लेसेंटा का गर्भाशय की दीवार से समय से पहले अलग होना कहलाता है।
जैसे कि placenta separation of the placenta from uterine wall after the twenty week of gestation is known as. जैसे गर्भाधारण के बीसवें सप्ताह के बाद प्लेसेंटा का अगर गर्भाशय की दीवार से समय से पहले अलग हो जाता है, है ना, सेपरेट, सेपरेट हो जाता है, तो उसे हम क्या बोल सकते हैं? मतलब बीस सप्ताह मतलब जल्दी हो रहा है, तो इसे हम क्या बोलेंगे? एब्रप्टिया प्लेसेंटा। एब्रप्टिया प्लेसेंटा बीस ट्वेंटी वीक से पहले अगर प्लेसेंटा सेपरेट हो जाता है तो उसे हम प्लेसेंटा या फिर एब्रप्टिया प्लेसेंटा बोलेंगे। To prevent thrombophlebitis after caesarean delivery mother is advice for. Caesarean delivery के बाद थ्रोम्बोफ्लेबिटिस को रोकने के लिए माँ को निम्नलिखित सलाह दी जाती है। क्या दी जाती है? एम्बुलेट फ्रिक्वेंटली, बार बार टहलें। तो सिजेरियन डिलीवरी के बाद उसे एडवाइस दी जाती है कि आप क्या करें, टहलें, हल्का हल्का टहलें। तो ये राइट आंसर होगा। Next, anterior fontanelle is newborn closed between, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार पूछा है। तो एंटीरियर जो होते हैं वो कब क्लोज होते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा बारह से अठारह मंथ में। देखिए एंटीरियर और पोस्टीरियर में कंफ्यूज नहीं होना। एंटीरियर होता है कम से कम बारह से अठारह मंथ में, और जो पोस्टीरियर होता है ना वो जल्दी हो जाता है, वो टू से थ्री मंथ में वो क्लोज हो जाते हैं। तो एंटीरियर फॉन्टेनल जो है बारह से अठारह मंथ में ये क्लोज हो जाते हैं। हम पोस्टीरियर का कंफर्म कर लेते हैं, पोस्टीरियर कब क्लोज होते हैं, तो पोस्टीरियर में हम देख लेते हैं पोस्टीरियर फॉन्टेनल क्लोज। तो पोस्टीरियर फॉन्टेनल क्लोज का जो होगा राइट आंसर होगा वो होगा within six to eight week. Posterior fontanelle जो क्लोज होंगे six to eight week, eight week मतलब हम मंथ क्या बोल सकते हैं, टू से three month. Which of the following medicine is use to induce labour? कौन सा प्रेरित करता है लेबर को इंड्यूस करने के लिए? ऑक्सीटोसिन, बहुत ही सिंपल है। Which of the following would be increase in sickle cell disease? Sickle cell रोग में निम्नलिखित में से किसकी वृद्धि होती है? प्लेटलेट्स काउंट की, हेमेटोक्रिट लेवल की, रेटिकुलोसाइट्स की या फिर हीमोग्लोबिन की। रेटिकुलोसाइट्स काउंट क्या होता है? सिकल सेल डिसीज में इंक्रीज होता है रेटिकुलोसाइट। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा है। तो रेटिकुलोसाइट काउंट क्या हो जाता है? इंक्रीज हो जाता है। Rota virus vaccine is administer by which routes? इसे ओरल दिया जाता है। All are the precipitating factor of endometrium cancer, endometrial cancer except. सभी एंडोमेट्रियल कैंसर के प्रेरित कारक हैं सिवाय।
सभी क्या हैं एंडोमेट्रियल कैंसर के क्या है फैक्टर हैं, लेकिन एक को छोड़ के। हिस्ट्री ऑफ यूट्राइन पॉलिप्स, ये भी एंडोमेट्रियम का हो सकता है। पॉलिप्स ओवरी डिसीज, ये भी हो सकता है। High parity and late menopause, late menopause के कारण भी एंडोमेट्रियल कैंसर हो सकता है, लेकिन हाई पैरिटी उच्च प्रसविता ये कोई रीज़न नहीं है। Which diet should be avoided in chronic pancreatitis? Chronic pancreatitis में कौन से आहार से बचना चाहिए? अगर क्रॉनिक पैनक्रियाटिस हुआ है तो क्या नहीं खाना चाहिए? फैट तो बिल्कुल नहीं खाना चाहिए, क्योंकि पैनक्रियाटिस हुआ है तो फैट वो प्रॉपर नहीं कर पाएगा। तो पैनक्रियाटिस अगर क्रॉनिक पैनक्रियाटिस हुआ है तो फैट को टोटली अवॉइड करना है। Tracheostomy suctioning should be maximum up to, tracheostomy suctioning अधिकतम कितना होना चाहिए? तो जो इसका टाइम होना चाहिए टेन सेकेंड, ज़्यादा से ज़्यादा टेन सेकेंड, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ट्रैकियोस्टोमी सक्शनिंग टेन सेकेंड का होना चाहिए। Early stage sign of cataract, जो कैटरेक्ट का जो अर्ली स्टेज होगा साइन क्या देखने को मिलेगा, सिम्टम क्या देखने को मिलेगा? तो अगर मोतियाबिंद है तो सबसे पहले उसे क्या होगा, धुंधली धुंधली विजन होगा, धुंधला दिखाई देगा, तो क्या होगा, blurred, blurred vision. Right answer is blurred vision. Which medicine you use in national deworming day? राष्ट्रीय वार्मिंग डे भी बोल सकते हैं, राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस में किस दवा का प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर इज एल्बेंडाजोल। तो एल्बेंडाजोल का यूज़ किया जाता है। Open vial policy of applicable on following vaccine except, खुली बायल, खुली बायल नीति निम्नलिखित टीकों पर लागू होती है सिवाय, जो ओपन वायल पॉलिसी है सब पर लागू होती है लेकिन एक को छोड़कर। Pentavalent, tetanus toxoid, BCG, OPV. तो बीसीजी को छोड़कर जो ये सारी क्या होती हैं, ये हमारे वैक्स, ये सब कैसे में आ जाती हैं, open vial policy is applicable है बीसीजी को छोड़कर। तो पेंटावेलेंट, टेटनस एंड ओपीवी ये सारी open vial policy is applicable है। Recommended solution to apply on cord at birth is, जन्म के समय गर्भ नाल पर लगाने के लिए अनुशंसित सॉल्यूशन है, क्या लगाना है? जैसी सॉल्यूशन मतलब कॉर्ड में कौन सा सॉल्यूशन लगाना चाहिए? तो पोटेशियम है परमानेंट, बैड बिटाडिन या फिर मर्क्यूरोम। तो कुछ भी नहीं लगाना है कॉर्ड में, तो देखिए घुमा दिया इसको, तो कुछ भी नहीं लगाना है।
In the phototherapy the temperature of baby should be monitored at early. Phototherapy में शिशु के तापमान को मापना चाहिए प्रत्येक कितने घंटे में? कम से कम चार से छः घंटे में, हर चार से छः घंटे में अगर फोटोथेरेपी में बच्चा है तो उसका टेम्परेचर हमें नापना चाहिए चार से छः घंटे में। Which of the following is not a risk factor of coronary heart disease? में से कोरोनरी हार्ट डिसीज का रिस्क फैक्टर नहीं है। स्मोकिंग तो है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव ये भी है, स्ट्रेस ये भी कोरोनरी हार्ट डिसीज का रिस्क फैक्टर है, बट हाइपोटेंशन नहीं है क्योंकि ये हाइपो है। Next, which of the following advice should not be given after male sterilization? पुरुष नसबंदी के बाद निम्नलिखित में कौन सी सलाह, कौन सी सलाह नहीं देनी चाहिए? Avoid taking bath for twenty four hour, या फिर we T bandage for fifteen days, पंद्रह दिनों के लिए टी पट्टी पहने, पंद्रह दिनों तक साइकिल चलाने से बचें, ये तो एडवाइस देनी है। लेकिन सात दिनों के बाद गर्भ गर्भ निरोधक का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं है। तो ये एडवाइस देनी है आपको, गर्भ निरोधक लेने की आवश्यकता नहीं है। Which of the following is essential amino acid? Essential amino acid कौन सा है, इनमें से कौन सा है? तो इसका जो होगा राइट आंसर ट्रैप्टोफैन। इसके अलावा जो एसेंशियल अमीनो एसिड होते हैं, नाइन एसेंशियल अमीनो एसिड होते हैं, तो वो नाइन एसेंशियल अमीनो एसिड कौन कौन से होते हैं हम ये देखते, देख लेते हैं। तो एसेंशियल अमीनो एसिड में हम यहाँ पर देखेंगे तो इसमें से देखिए एक बस लिखा है हमारे पास ट्रैप्टोफैन। इसके अलावा हिस्टिडिन भी होता है, आइसोल्यूकेन भी होता है एसेंशियल अमीनो एसिड, ल्यूकेन भी होता है, लाइजिन भी होता है, देन यहाँ पर मिथोनाइन भी होता है, फिनेल नाइन भी होता है और ट्रेफिनाइन भी होता है। इसके अलावा यहाँ पर हम देखते हैं वैलिन भी होता है एंड ट्रैप्टोफैन भी होता है। और इसके बाद आर जो ऑर्गेनिन है, सेरेनिन है, ग्लूटामिन है, ये अदर अमीनो एसिड के अंदर आते हैं। लेकिन जो एसेंशियल एसिड है ये नाइन अमीनो एसेंशियल जो है हिस्टिडिन, आइसोल्यूसिन, ल्यूसिन, लाइसिन, तो ये सारे जो हमें देखने को मिलते हैं, मेथोइनिन एंड फिनाइलिनिन, ये सारे हमारे कौन से आ जाते हैं, ये हमारे नाइन एसेंशियल अमीनो एसिड में आ जाते हैं। The therapy which aimed provide a healthy environment is, चिकित्सा थेरेपी किसका उद्देश्य एक स्वस्थ वातावरण प्रदान करता है? मिलियस थेरेपी। तो इसका क्या हो जाएगा, चिकित्सा थेरेपी इसका उद्देश्य एक स्वस्थ वातावरण प्रदान करता है, हेल्दी एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है, वो है मिलियस थेरेपी। तो ये हमारा हो जाता है फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन।